टिकट्स की मारोमार होने वाली है शुरू, क्योंकि India Pakistan के कड़ा जो मुकाबला है वो जल्द आने वाला है और 2 सितंबर को जो मैच होने वाला है उसकी तो टिकट्स पूरी तरह से बुक हो चुकी हैं और जो 14 अक्टूबर को वर्ल्ड कप है उसकी टिकट्स किस तरह से बुक करनी है वो आपको बताएंगे, क्योंकि बहुत सारी बातें हैं बताने के लिए। आप जानकर हैरान होंगे कि India Pakistan का मैच जो अहमदाबाद में होने वाला है, जो होटल्स के रूम के रे, जो रेट है वो 10 गुना, कहीं 20 गुना, कहीं 40 गुना बढ़ चुके हैं। जो 10,000 का कमरा है वो अब लाखों में मिल रहा है। लोग जगह ढूंढ रहे हैं कि कहीं पर हमें जगह मिल जाए रहने की। तो किस तरह से फिलहाल सिनेरियो है जानेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी साहिल केनी ज्वाइन कर चुके हैं। साहिल, सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दीजिएगा कि अगर किसी को India Pakistan का मैच देखने के लिए अहमदाबाद जाना है तो उसको क्या करना होगा?
India Pakistan का मैच हमेशा से हाई वोल्टेज ड्रामा रहता है और हमेशा हर किसी में दौड़ रहती है कि पहले टिकट हम बुक करवा लें अपनी। 2 सितंबर को एशिया कप में, एशिया कप का मैच है, श्रीलंका में होगा India Pakistan का, उसकी तो ऑलमोस्ट टिकट्स बुक की हैं। और अब जो वर्ल्ड कप के लिए मैच होने जा रहे हैं, इंडिया के जितने भी हैं उनके लिए पोर्टल्स जो है वो खुलना शुरू हो गए हैं। अलग अलग डेट्स पे अलग अलग वेन्यूज के मैचेस रखे गए हैं। उसी तरीके से इंडिया और पाकिस्तान का जो मैच है, सबसे अहम मैच, सबसे बड़ा मैच जो अहमदाबाद में होने वाला है, होटल की बुकिंग्स अगर लोगों ने करवाई हैं तो शायद ठीक है, अगर नहीं करवाई है तो फिर तो मुश्किल ही है कि उनको कमरा मिलेगा वहां पे रहने के लिए। और जहां तक टिकट बुकिंग की बात है, वो ऐसा है कि आईसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना है और वहां पर जाके आपको पोर्टल खोलना है, जिसमें टिकट बुकिंग का एक अलग से पोर्टल है और वहां पे जाके आपको पोर्टल में वो हर चीज पूछेगा किस टीम का आपको मैच के लिए टिकट बुक करनी है, आपने कौन से वेन्यू के लिए बुक करना है। तो उसके बाद वो आपका फाइनल जो पोर्टल खुलेगा उसमें वो दिखाएगा कि इंडिया का जो आप बुक कर सकते हैं वो 3 सितंबर को खुलेगा। India Pakistan के लिए जो है अहमदाबाद में इंडिया का मैच है उसके लिए 3 सितंबर को वो पोर्टल खुलेगा, एक ही दिन के लिए, एक ही दिन, उसी पे सिर्फ ये सब बुकिंग्स होंगी।
यानी तीन, एक ही दिन के लिए खाली।
तो मुझे नहीं लगता कि वो पोर्टल बड़े अच्छे तरीके से काम करने वाला है, क्योंकि अ, सब बिल्कुल साइट पे होगा उस, उस दिन हर कोई उस टिकट को बुक करने के लिए जाएगा और बहुत ही मुझे लगता है कि मारो मार रहेगी।
हम्म, जो बर्डन अब होगा उस साइड पे, मारो मारो होने वाले हैं।
और मैच में तो हमेशा India Pakistan के मैच में हमेशा हाई वोल्टेज ड्रामा रहता ही है।
तो रेट्स कैसे अफोर्डेबल हैं, एक आम इंसान अफोर्ड कर सकता है?
देखिए, अब जब India Pakistan का मैच होता है, जैसे आपने पहले ही बता दिया कि वहां पे होटल की बुकिंग्स नहीं मिल रही हैं, जो कमरा 10,000 का है वो बढ़ के वो 30% ऊपर, 40% ऊपर, 50% ऊपर चले गए हैं। तो आप टिकट्स का भी अंदाजा लगा ही सकते हैं। पर ये ऐसा है कि ये ऑनलाइन बुकिंग होगी, तो ऑनलाइन बुकिंग में एक रहेगा कि ये 1500 रुपए से लेके 3 लाख रुपए तक की जो है टिकट की।
वाह, 1500 से 3 लाख, या, यानी थोड़ा लग्जरियस जो होगा वो <laughs> 3 लाखों में होगा और नॉर्मल जो टिकट है वो 1500 रुपए के।
देखिए, जब India Pakistan मैच होता है ये मैटर नहीं करता है, पैसा मैटर नहीं करता है, वो जिसके पास होता है वो खर्चता ही है, क्योंकि India Pakistan का मैच आए जाना है और इंडिया की बेस्ट 11 खेलेगी, जो अ, मतलब कि फेस टू फेस जिन खिलाड़ियों को हम देख सकेंगे वो 3 लाख के टिकट्स वो ऐसे होगी जैसे वो पेविलियन से बाहर आ रहे हैं, तो हम उनको मतलब महसूस कर सकें हमारे सामने क्रिकेट प्लेयर्स जा रहे हैं, इनको हम आवाज़ मार सकें, चाहे वो पाकिस्तानी खिलाड़ी हो, बाबर आजम हो या हैरिस रऊफ हो या नसीम शाह हो, तो या फिर शाहीन अफरीदी हो, तो या फिर हमारा विराट कोहली हो या जसप्रीत बुमराह हो, के राहुल हो या रोहित शर्मा हो।
<laughs> जाना है पर। राइट।
तो हर किसी में यही रहता है कि हम अपने जो फेवरेट क्रिकेटर्स हैं उनसे मिल सकें, उनका ऑटोग्राफ ले सकें, तो फिर जो फिर उसके लिए पैसे तो खर्च करने ही पड़ते हैं।
<laughs> बिल्कुल, तो अब सभी को एक्साइटमेंट है बहुत ज्यादा India Pakistan के मैच को लेकर। लोग जगह ढूंढ रहे हैं, जगह नहीं मिल रही है, हाई रेट्स हो चुके हैं होटल के कमरों के। और अब सवाल ये है कि बहुत ही दिलचस्प उस दिन मुकाबला होने वाला है ना?
बिल्कुल, चौदह अक्टूबर को। उससे पहले दो सितंबर को हमारे व्यूअर्स देखेंगे जो दिलचस्प मुकाबला होगा, क्योंकि वो इंटरेस्टिंग इसलिए रहने वाला है क्योंकि इंडिया की बेस्ट इलेवन खेलेगी और पाकिस्तान की भी बेस्ट इलेवन खेलेगी, क्योंकि ये ठीक वर्ल्ड कप से पहले है एशिया कप और ये पचास ओवर का है।
जी।
और इसमें सबसे अहम बात यही रहती है कि ये एक किस्म के प्रैक्टिस मैचेस होंगे हर एक टीम के लिए, और उसमें जो मेन कंटेंडर है वो टीम वो India Pakistan तो रहती है, ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड भी रहती है, पर ये एशिया कप है तो ये उनके लिए प्रैक्टिस मैचेस की तरह रहेगा और नजर इंडिया पे और पाकिस्तान की पर रहेगी हर किसी की। और इसी में इसी सीरीज में शायद हमें दो और मैचेस देखने के लिए मिल जाएं, क्योंकि एक तो दो सितंबर को होगा लीग मैचेस में, पर सेमीफाइनल भी हो सकता है और फाइनल भी हो सकता है India Pakistan का, तो वो हम मतलब कुछ नहीं कह सकते उसमें, क्या पता तीन मैच देखें हम, क्या पता एक ही मैच देखें।
हर किसी
फिलहाल
बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत देर से खबरें सुर्खियों में थी, पाकिस्तान आएगा या नहीं आएगा, आएगा नहीं आएगा, फाइनली आ रहा है। अब उनके जैसे उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना, अच्छे से रखना हमारी टीम को, तो क्या कहेंगे कि ये जो फाइनल डिसीजन हुआ है क्या बदलाव लाने वाला है?
बिल्कुल ये बदलाव देखिए, पॉलिटिक्स हमेशा रहता है, हमारे क्रिकेट में हमेशा पॉलिटिक्स रहा है। तो अब इंडिया को भी न्योता आया है पाकिस्तान की तरफ से कि आए वो एशिया कप देखने के लिए, तो वो बोर्ड ने परमिशन सिर्फ दो लोगों को दी है, एक अध्यक्ष को दी है, एक उपाध्यक्ष को दी है, एक राजीव शुक्ला को दिया उपाध्यक्ष को और एक अध्यक्ष को दिया रॉजर बिन्नी को दी है।
बिल्कुल।
तो वो दोनों जाएंगे मैच देखने के लिए पाकिस्तान में जो इनॉग्रल मैच होगा वो। और उसके बाद जो India Pakistan का मैच होने वाला है दो सितंबर को, वहां पे तो हर कोई बोर्ड का अध्यक्ष हो वो पहुंच रहा है, इवन की जय शाह भी वहां पहुंच रहे हैं, वो श्रीलंका में मैच है वहां पे वो भी पहुंचेंगे। तो वो तो वैसे भी हाई वोल्टेज ड्रामा है, वो तो मजा आता ही है देखने का, तो उसमें अध्यक्ष होंगे जितने भी होंगे उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, फैंस वहां पे बहुत ज्यादा होंगे।
तो आखिर में बताइएगा कि उम्मीदें किससे सबसे ज्यादा है इस मैच में?
देखिए, क्रिकेट है, गेम है, दो टीम्स खेलती हैं, जो बेहतर खेलेगा वो जीतेगा। हार जीत तो एक बनी ही है, पर यह है कि जो बेहतर खेलेगा वो जीतेगा।
लगी रहती है।
और अब हाल ही में अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सीरीज चल रही है, तो उसमें काफी बेहतर प्रदर्शन किया है पाकिस्तान ने, ऐसी बात नहीं है। हालांकि दूसरे मैच में अफगानिस्तान अच्छा प्रदर्शन किया, वो तो अब खिलाड़ी अफगानिस्तान के भी किसी से कम नहीं है। पाकिस्तान की बात करें तो हैरिस रऊफ काफी एज्ड हो गए हैं, पर फिर भी उनकी जो बॉलिंग परफॉर्मेंस रही वो काफी बेहतर रही, वो काफी अच्छी रही।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया साहिल ज्वाइन करने के लिए। तो जिस तरह से साहिल इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बता रहे थे India Pakistan के मैच को लेकर जो कि अहमदाबाद में होने वाला है। और अगर बात करें एक ही दिन के लिए टिकट्स की जो बुकिंग है वो खुलेगी, आपको साइट पे जाना है, ऑनलाइन टिकट बुक करनी है। 1500 से लेकर 3 लाख उसका रेट है और मिस ना करें, अगर India Pakistan का मैच देखना चाहते हैं तो 3 तारीख को फटाफट से अपनी टिकट बुक कराएं और अहमदाबाद पहुंच जाएं। पर हाँ, रहने का पहले इंतजाम करके जाइएगा। देखते रहिए।